स्वरा कह रही है।
रहने दो। अब हमें स्वरा के साथ पूरी ज़िंदगी बितानी है, इसीलिए अब हमें इनकी आंखों की और हाथों की भाषा खुद ही समझनी होगी। इसीलिए अब हमें किसी अनुवादक की कोई ज़रूरत नहीं।
वेदांत से मिलने आ गई है ध्वनि और यहाँ पर भाई ऐसा लग रहा था कि वाकई में अब ये दोनों भाग जाएंगे और स्वरा भी अकेली रह जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। यहाँ पर वेदांत पहले तो उसको बहुत समझाता है
आप जा सकती हैं।
और उसको बोलता है कि भाई मैंने गुड़गांव की टिकट्स वगैरह ले ली और अब यहाँ से भाग रहे हैं और मुझे पैसा वैसा कुछ नहीं चाहिए। और ये सारी चीजें सुन के ना ध्वनि के होश उड़ जाते हैं।
स्वरा कह रही है।
रहने दो। अब हमें स्वरा के साथ पूरी ज़िंदगी बितानी है, इसीलिए अब हमें इनकी आंखों की और हाथों की भाषा खुद ही समझनी होगी। इसीलिए अब हमें किसी अनुवादक की कोई ज़रूरत नहीं।
ध्वनि ना मन ही मन सोचने लगती है कि मैं इस कंगाल के संग जाके क्या करूंगी, मुझे तो इसका पैसा चाहिए। और यहाँ पर ना वो बहाना बना के
आप जा सकती हैं।
वापस आ जाती है और उसको बोलती है कि भाई हमें नौकरी वगैरह भी तो करनी पड़ेगी, तो मैं अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके आती हूँ, तुम यहीं रुकना। वहीं दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो स्वरा है वो वेट कर रही है, लेकिन यहाँ पर ना इंदू को पता लग जाता है कि भाई वेदांत भाग गया और वो बाहर आ जाती है और सबको बता देती है कि वेदांत भाग गया है और वो सगाई नहीं करना चाहता। और ये सारी चीजें ना श्लोक सुन लेता है और श्लोक कहता है कि ठीक है, उसको सगाई नहीं करनी, कोई दिक्कत नहीं है, चलो यहाँ से स्वरा और हम भी जा रहे हैं और मुझे भी अब कोई शादी वादी नहीं करनी है, कोई सगाई नहीं करनी। और वो उसकी बहन से तोड़ के रिश्ता ना वेदांत की वापस आ जाता है। लेकिन जैसे ही आ रहा होता है वहां पर स्वरा रोक लेती है और स्वरा बोलती है कि नहीं, हम थोड़ी देर वेट करते हैं और देखते हैं, हो सकता है शायद वेदांत आ जाए। वहीं हम दूसरी तरफ देख रहे हैं कि वेदांत को रोकने के लिए उसकी माँ पहुंच गई। यहाँ पर ध्वनि को देगी पैसे का लालच, पहले तो उसको कॉल करेगी और बोलेगी मुझे पता है कि वेदांत तुम्हारे ही पास है और तुम तो भाई शादी अब करोगी नहीं क्योंकि वो कंगाल हो गया है, उसको छोड़ के आ जाओगी। यहाँ पर बोलती है कि तुम्हारे लिए एक मौका और है, मैं तुम्हें बीस लाख रुपए दूं, तुम क्या छोड़ दोगी वेदांत को? तो यहाँ पर वो बोलती है हाँ हाँ ठीक है ठीक है। फिर वो बीस को ना चालीस कर देती है और चालीस लाख सुन के तो भाई पागल हो जाती है ध्वनि, बिल्कुल उसको समझ में नहीं आता, अरे चालीस लाख रुपए एक साथ मिलेंगे मुझे। यहाँ पर अब उसकी जो वेदांत की माँ है ना वो उस पर बड़ी शर्त रखती है और बोलती है कि चालीस लाख रुपए तो मैं तुम्हें दे दूंगी, लेकिन तुम किसी भी तरह ना वेदांत को मनाओ सगाई करने के लिए और उसको वापस भेजो। और यहाँ पर भाई हम एक ट्विस्ट और देखेंगे कि अब जो ध्वनि है ना वो ड्राइवर से शादी करने के लिए भी तैयार हो जाएगी पैसों के लिए। अब ये जो ड्राइवर से शादी करने वाला ट्विस्ट है ना, ये तुम आने वाले एपिसोड में देखेंगे। लेकिन भाई आप मुझे बताइए आपको सुहागन कैसा लग रहा है और आपको क्या लगता है कि वेदांत पहुंच जाएगा स्वरा के पास शादी करने के लिए या फिर यहाँ पर ध्वनि के संग भाग जाएगा?